आज की वीडियो में हम UTI के बारे में बात करने वाले हैं जिसे आम भासा में हम पहसाब की नली में इंफेक्शन हो जाना कहता है हम जानेंगे ऐसी कौन कोंसी दवाई है जो की UTI को टीक करने के लिए सबसे अदा इस्तमाल किशाती है तो यहाँ पर हमने ऐसी दवाई लिए है जो की पूरी तरह से नैचुरल है यानि कि उनके कोई साइट फेक्ट भी नहीं है तो इसलिए आप उसे यूज कर सकते हैं देखें आप जानते हैं जो यूरिन होता है या फर पहसाब होता है वो किड्नी में बनता है किड्नी से होकर ये यूरेटर में आ जाता है यहाँ पर यहां पर यह कुछ देर एकहटता रहता है इसके बाद युरेत्रा से बाहर निकल जाता है यह competitors 5respect हम जान लेते हैं कि UST एंहिगने के मुक्य है क्या कारण होता है तो Smart जो कि UST के लिए सबसेयाद इस्तिमाल की जाती है इंग अपनी हमें कि विडियोस में आप आपको ऐसी आप बताते हैं जो की प्रूरी नैचुरल हैं यानि कि नैचुरल हबसे बनाई गई हैं तो यहां पर हमारी पहली दवा है नीरी जो की नीरी सीरफ नाम से आपको किसी भी मेडिकल पर मिल जाती है यह काफी फेमस दवा है यूटियाए को ठीक करने के लिए इसमें कई सारी नैचुरल हबस का इस्तिमाल किया आपको इसकी दो चमच सुबह साम या फिर सुबह दुपह साम लेनी होती है इससे आपको UTI में बहुती जल्दी आराम मिल जाता है इसमें ऐसी ऐसी हब्स का यूस किया गया है जो कि हमारे किड़नी फंक्शन के लिए काफी अच्छी माने जाती है जिससे कि सिगनू, कासनी, रिवान चीनी और वरुना तो ये सबी हब्स हैं जो कि हमारे UTI को बहुती जल्दी ठीक कर देती है इसके बाद यहाँ पर दूसरी दवा है UTIMAC तो यह भी काफी प्रोपुलर दवा है यह आपको UTIMAC सेकेट नाम से मिल जाती है इसमें क्रेन बिरिजी से कि हम आम भासा में करोंदा कहते है मैनोस और पोटेशियम मैगनिसियम सिट्रेट पाया जाता है यह आपको ग्रेनियोल्स फोम में मिलता है आपको इसके पूरे ग्रेनियोल्स को एक ग्लास पानी में या फिर दूद में मिलाकर पीना होता है इससे आपको बहुत ही जल्दी अराम मिल जाता है देखिए हापे हम आपको जितनी भी दवाय बता रहे हैं वो सेफ हैं लेकिन आपको तब भी डॉक्टर के सला के धार पर ये दवाय यूज़ करनी है तो कि प्रेंगनेंट महिलाओ और बच्चों के लिए इनकी डोस अलग-अलग हो सकती है इसके बाद यहाँ पर तीसरी दवा है चंद प्रभावर्टी तो यह आपको टैबलेट फोर्म में मिल जाती है और यह कई सारी कंपनी दवारा बनाई जाती है जैसे कि पैदनाद, डावर, पतंचली तो आप किसी भी कंपनी की परचेस कर सकते हैं यह स्पेशली यूटी आई के लिए ही बनाई जाती है इसमें गुगल, सीलाजीत, लोबसं, त्रिवीत, एंत्रिजटक जैसे कई सारी हब्स मिल जाती है जो कि यूटी आई को बहुती जल्दी ठीक कर देती है आपको इसकी एक गोली दिन में दो बार या फिर तीन बार लेनी होती है इससे आपको बहुती जल्दी अराम मिल जाता है इसके बाद है सिस्टॉन सीरप इससे हिमाले कंपनी दोरा बनाया जाता है और ये भी यूटी आई को ठीक करने के लिए काफी अच्छी दवा माने जाती है इसमें पूर्णवा, गोकसुरा, सताबरी जैसे कई सारी हब्स का यूज़ किया गया है जो कि यूटी आई को बहुती जल्दी ठीक कर देती है आपको इसके एक चमच दिन में एक बार या फिर दो बार खाना खाने के बाद में लेनी होती है इससे आपको बहुती जल्दी अराम मिल जाता है और यहाँ पर हमारी आखरी दवा है SBL Drop No.3 तो यह भी काफी पॉपलर दवा है यह एक हुमोपेटिक मेडिसीन है जिसे SBL कमपनी द्वारा बनाया जाता है इसमें कई सारी मेडिसीन का यूज़ किया गया है इससे भी आपको बहुती जल्दी आराम मिल जाता है तो यदि आपको यूटियाई है तो आप इन में से कोई एक दवा डॉक्टर की सला के अधार पर इस्तमाल कर सकते है यह दवा यूटियाई के लिए काफी अच्छी माने जाती है तो आज की वीडियो में इतना ही था